इतिहास के कुछ ऐसे रेकोर्ट जिन्हें तोड़ पाना नामुम्किन है नमबर वान ओल्टाइम मिरिस्मेन मंसा मुसा दुनिया का सबसे रिस पार्षन जिनकी संपती का अंटाजा आज तक नहीं लगा पाया गया कात आता है जिस समय मंसा मुसा माली के सा सकते उस समय वहां सोने के भंदारुआ करता था कहते हैं कि उस समय वहां हर साल लगबग 1000 किलो सोना पेदा होता था अमेरिकी वेबसाइट सेलिबेटी नेटवर्ट ने अनुमान लगाया था कि मंसा मुसा की कूल संपती 400 औरब डॉलर से भी ज़्यादा था हाला कि कुछ CTRS पर का दाबा है कि उनकी संपती इन से भी ज़्यादा थी क्या आपको पता है कि वोल्ड में सबसे टॉल इंसान कौन है आप में से ज्यादा तर लोगों का एंसार होगा सुल्तान कोसें जिनकी हाइट 8ft 2.82 इंची से जो की सही भी है पत अगर हम हिस्तिर की बात करें डेंड ओल के सबसे टॉलेस आदमी है रोबर्ट पार्शन वाल्डो जो यूएसे का रहने वाला था उनकी हाइट टी 8ft 11.1 इंस जो दुनिया की सबसे लंबे आदमी थे उन्हें रोजाना 8,000 कलरी खाने की जरूरत होती थी जो की एक नॉर्मेल इंचान की तुलना से तीन गुना अधिक है नमबर 3 डी ओल्ड बिगेस डाइमन फाउंड दुनिया का सबसे बड़ा हीरा डी कुली नाइमन 1905 में डक्सिन आफरीका की प्रिमियम डाइमन माइन में पाया गया था इसकी कीमत लगवग 400 मिलियों डॉला यह वो रेकोड्स है जिनकी रेकोड्स को कोई ना टोड़ पाने की रेकोड्स तु समझा नै तु समझा नहीं कहने का मतलब है अस्रीटा फुर्मन यह जो आदमी है जिन्होंने अपने नाम पर लगवग 300 रेकोड्स किये हैं जिन में से सिर्फ 200 ही अभी तक तोड़ा गया ह है नमबो फाइब मौस फुटबॉल गोल्स इसकोट इने केलेंडर यार एक साल के अंदर अगर किसी ने सबसे ज़्यादा गोल किये हैं देन वह है मेसी बाइड़ आपकी फेड़ेट फुटबॉल प्लेयर कौन है कॉमेंट जरूर करें साल 2001 एं 2012 के अंदर मेसी ने टोटल 91 गोल किये हैं जो की काफी अनबिलिवेबल था इस रेकोड को अपने नाम कर रखा है योबराज सिंग ने 2007 में ICC World 2020 के डोड़ान सिब बारबल में ही 50 रन किये थे एंड इस रेकोड को अब तक कोई नहीं तोड़ पाया अब को क्या लगता है इस रेकोड को कोई तोड़ पाएगा या फिर नहीं कॉमेंट में जरूर बटाए थैंक्स फूर वासिंग सब्सक्राइब डिशनल पूर मोर नॉलिजेबल फेक्ट